जागेन के लिए जंगल से साल का पत्ता लेकर लौट रहे ट्रैक्टर के पलटने से 10 आदमी घायल हो गए। सभी घायलों का अनुमंडल अस्पताल चक्रधरपुर में इलाज हुआ। वहीं गंभीर रूप से घायलों को चिकित्सकों ने CHAIBASA सदर अस्पताल रेफर कर दिया। जानकारी के अनुसार मंगलवार को आदिवासी हो समाज के जागिन समारोह में लगने वाले जंगली पत्ता लाने के लिए ट्रैक्टर से युवकों की टोली खूंटपानी प्रखंड के लुपुंग बेड़ा जंगल गई थी। जंगल से पत्ता लाने के क्रम में चक्रधरपुर CHAIBASA मुख्य सड़क सरायकेला मोड़ के समीप पत्ता से लदा ट्रैक्टर पलट गया। ट्रैक्टर पलटने से ट्रैक्टर में सवार पंद्रह में से दस व्यक्ति घायल हो गए। सभी घायलों को एंबुलेंस से अनुमंडल अस्पताल पहुंचाया गया। बताया जाता है कि चक्रधरपुर प्रखंड के इटोर पंचायत अंतर्गत हाथीबारी गांव में बाबूलाल बोदरा नामक व्यक्ति के घर में जागिन समारोह है। समारोह में लगने वाले जंगली पत्ता को लाने के लिए ट्रैक्टर में सवार होकर गांव के दर्जनों युवक जंगल गए हुए थे। जंगल से जामुन एवं साल पत्ता तोड़कर ट्रैक्टर में लेकर वापस गांव लौट रहे थे। इस दौरान चक्रधरपुर CHAIBASA मुख्य सड़क खरसवा मोड़ पर ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक टूट गया, जिससे ट्रैक्टर की डाला पलट गई। ट्रैक्टर पलटने से मानीसाई गांव के 45 वर्षीय बुडन सिंह बोदरा, उलीगुटू गांव के 18 वर्षीय कार्तिक पूर्ति, 25 वर्षीय पांडु बोदरा, 16 वर्षीय विजय गोप, 16 वर्षीय ईश्वर जामुदा, 14 वर्षीय महेंद्र गोप, 14 वर्षीय बुधलाल गोप, 19 वर्षीय मानी बोदरा, 16 वर्षीय बाबूलाल बोदरा, 15 वर्षीय सुमित गोप घायल हो गए। सभी घायलों का प्राथमिक उपचार चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल में किया गया, जहां पर गंभीर रूप से घायल 14 वर्षीय बुधलाल गोप को CHAIBASA सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया। इधर घटना की सूचना मिलते ही सुमिता होता फाउंडेशन चक्रधरपुर के अध्यक्ष सदानंद होता अनुमंडल अस्पताल पहुंचे और घायलों के इलाज में मदद किए।
नहीं हम लोग पता लेके आ रहे थे।
जागरण का पत्ता लेके आ रहा था।
हाँ।
जागरण कहाँ पर था?
क्या नाम है?
जागरण किसका था? सर भी पत्ता लेके आ रहा जागरण के लिए। कौन सा गाँव? मानी गाँव में।